Welcome back friends in our channel CUET WORLD। और ये हमारे इंटरनेशनल रिलेशन की थ्योरीज में, uh, आखिरी क्लास होगा और इसमें हम लास्ट जो हमारा कंसेप्ट बचा हुआ है लिबरल स्कूल का, उसको कवर करेंगे। uh, इस लेक्चर को देखने से पहले आपको इसके ऊपर के सारे लेक्चर्स देखने ज़रूरी है, नहीं तो आपको समझ में नहीं आएगा, क्योंकि पिछले वाले लेक्चर में हमने रियलिस्ट, लिबरल और उसके अंदर भी बहुत सारे अलग-अलग टाइप्स के स्कूल्स के बारे में डिस्कस किया है। तो ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अगर आप CUET 2023 की तैयारी कर रहे हो तो आपको इस वीडियो को ज़रूर देखना चाहिए, क्योंकि मैक्सिमम जो क्वेश्चन आपके आईआर वाले पार्ट से आने हैं वो यहीं से आएंगे। तो अपने लेक्चर को हम आगे करते हैं और हमने लिबरलिज्म के कंसेप्ट को बहुत अच्छे से डिस्कस किया था। हमने लिबरल के कंसेप्ट में अलग-अलग स्कूल्स के बारे में डिस्कस किया था, जैसे इंटरडिपेंडेंस लिबरलिज्म हो गया, हमने डेविड रिकार्डो की बात की थी, हमने स्ट्रॉन्ग और वीक लिबरल्स की बात की थी, हमने हाई पॉलिटिक्स लो पॉलिटिक्स की बात की थी। फिर हमने रिपब्लिकन लिबरलिज्म को पढ़ा था और इसमें हमने डेमोक्रेटिक पीस थ्योरी को समझा था। इमरानुल कांत साहब का जो परपेचुअल पीस का कंसेप्ट है, इससे हर बार क्वेश्चन आता है, इस बार भी क्वेश्चन आया था। फ्रांसिस फुकुयामा का जो एंड ऑफ हिस्ट्री डिबेट है, तो इसको हमने समझा था। उसके बाद हमने लिबरल इंस्टीट्यूशनलिज्म के बारे में पढ़ा था। तो, अ, अभी तक हमने बहुत सारे कंसेप्ट्स को डिस्कस किया है और आज के चैप्टर में, आज का जो हमारा ये क्लास है, इसमें जो हम आखिरी के दो स्कूल्स हैं, जो English school of international relation है और जो regime theory of international relation है, इसको कवर करेंगे। तो सबसे, अ, हम कह सकते हैं कि ऐसे फील्ड जहाँ से क्वेश्चन आने के बहुत ज़्यादा संभावनाएं हैं, वो ये स्कूल्स हैं, ठीक है। तो सबसे पहले कि इंग्लिश स्कूल क्या है। देखो, इंग्लिश स्कूल एक टर्म है जो कि कॉइन किया गया था रॉय जोन्स के द्वारा 1981 में। तो यहाँ से सीधा-सीधा क्वेश्चन आपको आ सकता है। और इंग्लिश स्कूल का मेन थीम क्या है, देखो आपने अभी तक देखा होगा कि हमने इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में दो प्रकार के आइडियोलॉजी को पढ़ा है। एक रियलिज्म है जो कि ये बिलीव करता है कि भाई सोसाइटी में बहुत ज़्यादा एनार्की है, इंटरनेशनल ऑर्डर की अगर हम बात करें तो, और वहाँ पे स्टेट को अपने बेनिफिट्स, अपने नेशनल इंटरेस्ट को ज़्यादा वैल्यू देनी चाहिए। वहीं पे लिबरल स्कूल ये कहता है कि नहीं, हम सोसाइटी में कॉपरेशन से और हम सोसाइटी में इंस्टीट्यूशन बना के, हम एक दूसरे को कॉपरेट करके, ट्रेड करके और एक शांति, हम कह सकते हैं कि एक बहुत ही ऑप्टिमिस्टिक सोसाइटी की बात करते हैं लिबरल स्कूल वाले। अब जो ये कॉन्फ्लिक्ट है ना रियलिज्म वर्सेस लिबरलिज्म की, इसमें दिक्कत ये हो रहा था कि दोनों अपने अपने एक्सट्रीम्स में बात करते हैं। एक टोटली डार्क साइड की बात करता है कि नहीं भाई कुछ अच्छा नहीं हो सकता, और एक टोटली पॉजिटिव साइड की बात करता है, जबकि दोनों अपने अपने जगह पे सही और गलत दोनों हैं। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए ये स्कूल आता है जो कि दोनों के इंसाइट्स को यूज करता है। So it says that international relations are best understood by using insight of both liberalism and realism, by recognizing counterbalancing forces of conflict and cooperation. तो कॉन्फ्लिक्ट और कॉपरेशन ऐसा दो अलग-अलग इंड तो हैं ही, पर ये एक दूसरे को काउंटर बैलेंस भी करते हैं कि अगर कॉन्फ्लिक्ट होगा तो कॉपरेशन भी होगा। ऐसा नहीं है कि कॉन्फ्लिक्ट होगा लेकिन कॉपरेशन बिल्कुल नहीं होगा। So this is the main idea of English school. So the theorist of this approach subscribe to the notion of international society. ये इंटरनेशनल सोसाइटी की बात करते हैं कि there is a society और उस सोसाइटी के अंदर में क्या-क्या आता है। So according to Barry Buzan, जो इंटरनेशनल सोसाइटी है, it is a, you know, it is about the institutionalization of shared interest and identity among states. कि स्टेट अपने आपस में क्या कोई आइडेंटिटी शेयर करते हैं, क्या कॉमन है, and puts the creation and maintenance of shared norms, rules, institution at the centre of international relation theory. तो हम नॉर्म्स की बात करते हैं कि हाँ एक अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए स्टेट्स के बीच में, तो ये सोसाइटी होता है। सम की एजम्पशन ऑफ the approach क्या है भाई, इस अप्रोच का सबसे इंपॉर्टेंट एजम्पशन क्या है? देखो ये अप्रोच बोलता है ना कि जैसा रियलिस्ट बोलते हैं कि एक सिस्टम ऑफ स्टेट है, वो पावर को बैलेंस करेंगे और वो हमेशा एक दूसरे से कन्फ्लिक्ट करेंगे, ऐसा नहीं है। In the arena of international politics there exist a society of state which is different from system of state as suggested by the realist. तो ये सोसाइटी ऑफ स्टेट की बात करते हैं। सोसाइटी ऑफ स्टेट क्या है? देखो सोसाइटी ऑफ स्टेट जो है ना, it implies that international relation are governed by rule of law which maintains international order. तो यहाँ पे कहीं ना कहीं वो लिबरल कंसेप्ट के बहुत पास चले जाते हैं कि जो, अ, मतलब सोसाइटी चलती है ना, सोसाइटी में जो नियम होते हैं, हो सकता है कि वो नियम डॉक्यूमेंटेड ना हो, हो सकता है कि वो नियम रिटर्न ना हो, पर हमको पता है कि वो नियम क्या है। तो ऐसे कुछ रूल होते हैं, ऐसे कुछ नियम होते हैं, रूल ऑफ लॉ होते हैं, कुछ वो मेंटेन करते हैं इंटरनेशनल ऑर्डर को। Such society rests on the principle of harmony, cooperation among the state. तो ये भी हार्मनी और कॉपरेशन की बात करते हैं। वहीं पे जो सिस्टम ऑफ स्टेट है, वहाँ पे ये है कि system of states indicate how power politics lay at the core of international transaction between the states. तो ये, ये रियलिस्ट कंसेप्ट है सिस्टम ऑफ स्टेट्स का। इसमें वही मर्साइमर और केनेथ वॉल्ज वाली डिबेट है कि स्टेट जो है वो या तो सिक्योरिटी को मैक्सिमाइज करेगा, नहीं तो पावर को मैक्सिमाइज करेगा। अ, आगे अगर हम इस रेजिम थ्योरी को देखें तो international law, diplomacy and activity of international organisation are the key to generate cultural cohesion and social integration. तो ये कहते हैं कि जो इंटरनेशनल, जो अंतर्राष्ट्रीय नियम है, जो हम डिप्लोमेसी करते हैं, अगर हम अपने इंडिया की बात करें तो ऑब्वियसली हम जो डिप्लोमेसी करते हैं, हम किस प्रकार से अपनी बातों को दुनिया के सामने रखते हैं, सॉफ्ट पावर का हम इस्तेमाल करते हैं। हमेशा हम हार्ड पावर की बात नहीं करते हैं, हम अपने सॉफ्ट पावर से भी बहुत सारा काम करवा लेते हैं। इंटर, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन का क्या इंपॉर्टेंट रोल है, वो कैसे, जैसे डब्ल्यू टी ओ को ले लो, I am F को ले लो, तो ये कैसे प्ले करते हैं कि दो स्टेट अपने बीच में रिलेशन को कैसे मेंटेन करें। तो ये सारी चीज़ें काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है। जो सबसे इंपॉर्टेंट थिंकर है और बार-बार इनसे क्वेश्चन पूछा जाता है वो है हेडली बुल। तो हेडली बुल जो है वो इंग्लिश स्कूल के सबसे प्रोमिनेंट थिंकर है।
और इनको, इनका जो सबसे इंपॉर्टेंट आइडिया है वो है एनार्किकल सोसाइटी का। तो एनार्किकल सोसाइटी जो है उन्होंने अपनी बुक लिखी थी the anarchical society study of order in world politics 1977। इसको आप एकदम नोट कर लो, यहाँ से क्वेश्चन आने ही आने हैं। तो इसमें इन्होंने एक टर्म यूज किया था एनार्किकल सोसाइटी, वो है क्या? देखो, central idea of anarchical society is that while operating in an anarchical system of international politics, state do abide by certain unwritten laws and ethics which help in upholding international order. कि एनार्किकल तो है, एनार्की तो है, समझो कि अराजकता तो है, मीन्स लॉलेसनेस है, लेकिन वो लॉलेसनेस जो है ना वो एक सोसाइटी के अंदर में है, जिस सोसाइटी में अपना एक अंडरस्टैंडिंग होता है। हो सकता है वो लॉज रिटर्न ना हो, वो जो एथिक्स हो वो एकदम कंडक्ट की तरह कहीं पे लिखे हुए ना हो, जैसा कि डोमेस्टिक सोसाइटी में होता है या डोमेस्टिक पॉलिटिक्स में होता है कि हमारे पास एक रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन होता है, रूल ऑफ लॉ होता है, ऐसा नहीं होता है, पर अंडरस्टैंडिंग होती है लोगों में, इसीलिए लोग कॉपरेट भी करते हैं, सिर्फ कॉन्फ्लिक्ट नहीं करेंगे। इसीलिए बोलते हैं कि ये एक मीडियम बीच में खड़ा रहता है रियलिस्ट और लिबरल के। इसके बाद जो इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल रिलेशन में थ्योरी है वो है regime theory of international relation. Regime theory क्या है? तो रेजिम थ्योरी भी लिबरल ट्रेडिशन से निकला है, और रेजिम थ्योरी मेनली जो है ना वो treaty, convention, international agreement, international organisation की बात करता है। ये कहता है कि रेजिम का मतलब ये होता है ना कि हमारे पास कुछ प्रिंसिपल होते हैं, कुछ सिद्धांत होते हैं, कुछ हमारे वैल्यूज़ होते हैं, और वही गवर्न करते हैं कि स्टेट अपने आपस में कैसे इंटरेक्ट करेंगे। So it argues that international institutions and regime affect the behavior of a state or other international factor. So a regime is described as a set of principle, procedure, norms or rules that govern the interaction of a state and non-state actor in particular issues area within international politics. कि जो हमारा एक अपना नियम होता है, जैसे अगर मैं बात करूँ इंडिया की, तो इंडिया में अगर आप फिलॉसफी देखोगे तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में ही हमारी फिलॉसफी झलकती है कि हम वसुधैव कुटुंबकम की बात करते हैं, हम बात करते हैं कि हम नॉन एग्रेशन की बात करते हैं, हमने इंपेरियलिज्म को हमेशा से डिसरिगार्ड किया है। तो ये हमारे नॉर्म्स है, हमारे वैल्यूज़ है। वैसे इंटरनेशनल ऑर्डर का एक वैल्यू होता है और उस वैल्यू के अनुसार लोग जो है काम करते हैं। So they are social institution, uh, with either a formal और इनफॉर्मल कैरेक्टर। एग्जाम्पल ऑफ रेजिम में क्या क्या आएगा? Treaty, convention, international agreement, international organisation. हमने कौन कौन से ट्रीटी करी है, हमारे कौन कौन से कन्वेंशन है, हमारा एग्रीमेंट क्या क्या है इंटरनेशनली, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन में हमारा क्या रोल है। सो ये रेजिम के अंदर में आता है। इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन भी एक रेजिम के अंदर में आता है। So the regime operate in a wide variety of issue areas like economics, human right. अगर मैं बात करूँ ह्यूमन राइट की, तो ह्यूमन राइट के लिए भी क्या है, एक संस्था है जो ह्यूमन राइट के प्रैक्टिस को देखती है, ऑब्जर्व करती है। इन्वायरमेंट की अगर हम बात करें तो उसके सेफ गार्ड के लिए भी अलग-अलग कन्वेंशन होते हैं। जैसे कि अगर हम स्टॉकहोम कॉन्फ्रेंस को देखो, रायो डी जेनेरियो समिट को देखें, तो ये सारी चीज़ें स्टेट के बिहेवियर पे अफेक्ट डालती है।
ऑब्वियसली डालती है कि अब जब से जो स्टॉकहोम कॉन्फ्रेंस हुआ है या रियो डी जेनेरियो समिट हुआ है, सारे स्टेट कहीं ना कहीं अवेयर हो गए हैं कि हमें इंटरनेशनल जो हमारे इन्वायरमेंट को प्रोटेक्ट करना है। वैसे ट्रांसपोर्ट के लेके हमारा कुछ एग्रीमेंट होगा, हमारा कुछ सिक्योरिटी को लेके होगा, पुलिसिंग को लेके होगा, कम्युनिकेशन को लेके होगा। So the greater significance of regime reflects the growth of interdependence. और जब ये चीज़ें होंगी, जब हम कन्वेंशन करेंगे, ट्रीटी करेंगे, तो हम एक दूसरे पे ज़्यादा से ज़्यादा <clears throat> sorry आश्रित होंगे। And the recognition that cooperation and coordination can bring absolute gain to all parties. और जब हम कॉपरेशन की बात करते हैं, जब हम कोऑर्डिनेशन की बात करते हैं, तो इसमें जितने भी पार्टीज इन्वॉल्व हैं उन सबका गेन होता है। So this is something about the regime theory. अब इसके इम्पॉर्टेंट, अ, हम कह सकते हैं कि फिगर कौन-कौन है। इसके सबसे इम्पॉर्टेंट जो हम पर्सनालिटी जानते हैं वो है स्टेफन डी कार्सनर और रॉबर्ट क्यूहन। रॉबर्ट क्यूहन बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि रॉबर्ट क्यूहन और जोसेफ नाई को नियो लिबरल भी कहा जाता है, जिन्होंने कॉम्प्लेक्स इंटरडिपेंडेंस की बात करी थी। मैंने इसके बारे में पिछले क्लास में भी डिस्कस किया था। तो स्टेफन डी क्रैसनर है और रॉबर्ट क्यूहन है, इन्होंने एक किताब लिखी थी आफ्टर हेजेमनी 1984 में, उसको has been described as the fullest expression of the regime theory. तो रेजिम थ्योरी का जो सबसे इंपॉर्टेंट बुक है वो है आफ्टर हेजेमनी, जो रॉबर्ट क्यूहन के द्वारा लिखी गई थी, और इसके सबसे इंपॉर्टेंट फिगर स्टेफन डी कार्सनर है। दो इसमें इंपॉर्टेंट मैं और थिंकर अभी बता देना चाह रहा हूँ, जो है Robert Keohane and Joseph Nye, जो कॉम्प्लेक्स इंटरडिपेंडेंस की बात करते हैं। इनके बुक से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है। जैसे रॉबर्ट क्यूहन का जो बुक है translation relation and world, uh, politics 1971 में लिखी गई थी। Uh, power and interdependence world politics in transition 1977 में लिखी गई थी। यहाँ से क्वेश्चन आपको मैच ऑफ the following में भी आ सकते हैं, या आपको डायरेक्ट क्वेश्चन ये बुक का नाम देके आपसे जो है, अ, इनका, अ, जो राइटर है उसका नाम पूछा जा सकता है। वैसे जो टर्म है सॉफ्ट पावर, आज के डेट में सॉफ्ट पावर, स्मार्ट पावर, ठीक है, हार्ड पावर, ये यहाँ से भी क्वेश्चन आते हैं। So Joseph Nye, he coined the term soft power. Soft power का मतलब क्या होता है? The ability to attract and persuasion. जैसे सॉफ्ट पावर की हम बात करते हैं कि बिना हम किसी आर्मी, बिना किसी डिफेंस, बिना किसी you know, a, hard power का इस्तेमाल करके अगर अपना डिसीजन मनवा दे रहे हैं, तो सॉफ्ट पावर बहुत सारे तरीके से हो सकता है। जैसे इवन फिल्मों से हो सकता है, गानों से हो सकता है, कल्चर से हो सकता है, हमारे लैंग्वेज से हो सकता है, ठीक है। तो सॉफ्ट पावर के अंदर में बहुत सारा आता है। और स्मार्ट पावर को इन्होंने कॉइन किया था, that is between soft power and hard power, कि थोड़ा सा हम सॉफ्ट पावर का इस्तेमाल करते हैं, थोड़ा सा हम हार्ड पावर का इस्तेमाल करते हैं और अपना काम निकलवा लेते हैं। तो आज के डेट में सॉफ्ट पावर बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको समझना। Uh, now he and his major work includes Bound to Lead, 1990 में इन्होंने लिखी थी, the paradox of American power 2002 में और सॉफ्ट पावर 2005 में। तो ये देखो, ये हमारे वीडियो का जो आईआर का मैंने सीरीज़ स्टार्ट किया था उसमें ये सिक्स्थ वीडियो है और हमने लगभग आईआर के जितने भी कंसेप्ट है ना उसको इसमें कवर कर लिया है, जो कि आपके सीयूईटी के सिलेबस में दिए हुए हैं। वैसे आईआर में और भी बहुत सारी मेजर थ्योरी है, ठीक है, चाहे वो मार्क्सिज्म के से रिलेटेड हो गए या कंस्ट्रक्टिविस्ट, अ, जो आइडेंटिटी है या, आ, सॉरी आइडियोलॉजी है, तो उससे रिलेटेड भी बहुत सारी, अ, चीज़ें हैं जो कि हम पढ़ सकते हैं, बट अभी हमारे लिए वो उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है जितनी इंपॉर्टेंट ये दो थ्योरीज थी। तो हमने दो थ्योरी के बारे में, मैं अ-, अगर आपको एक बार समराइज़ करना चाहूँ तो समराइज़ कर देता हूँ कि मैंने आपको दो थ्योरीज के बारे में मेनली बताया इंटरनेशनल रिलेशन में, एक रियलिस्ट स्कूल, एक लिबरल स्कूल। रियलिस्ट लिबरल में आपको जो अंडरस्टैंडिंग है बस वहाँ पे काम करना है। रियलिस्ट कौन थे, तो इसका एक हिस्ट्री है, एक बैकग्राउंड है। बैकग्राउंड क्या था रियलिस्ट का कि, अ, दो वर्ल्ड वार्स हुए, 1914 में एक स्टार्ट हुआ, 1918 में ख़त्म हो गया, एक उन्नीस सौ उनचालीस में हुआ और 1942 में ख़त्म हो गया, 1945 में ख़त्म हो गया। तो ये जो दो वर्ल्ड वॉर थे ना, इसने लगभग उस समय के जितने भी स्टेट है उसको अपने आप में इन्वॉल्व कर लिया और एक बहुत बड़ी त्रासदी थी ह्यूमन हिस्ट्री में। तो इसको समझने के लिए अलग-अलग स्कूल सामने आते हैं। तो 1914 1918 के बीच में जो वर्ल्ड वॉर हुआ उसको एक स्कूल, जो सबसे पहला स्कूल है इंटरनेशनल रिलेशन का, लिबरल स्कूल, उसने बोला कि ये वर्ल्ड वॉर इसलिए हुआ है क्योंकि सोसाइटी में बहुत ज़्यादा एनार्की थी, इंटरनेशनल ऑर्डर में बहुत ज़्यादा एनार्की थी, लोग हमेशा एक दूसरे पे हमला करते थे, बैलेंस ऑफ पावर करने की कोशिश करते थे, ट्रीटीज़ करते थे, संधि करते थे, और इसके कारण क्या हुआ कि ये कन्फ्लिक्ट इतना बड़ा हो गया कि लगभग सारे देश इन्वॉल्व हो गए। अब इसके लिए हम क्या करेंगे, तो इससे बचने का उपाय उन्होंने दिया जो लिबरल स्कूल वाले थे। जैसे हमने वुडरो विल्सन के बारे में पढ़ा था, उन्होंने जो 14 पॉइंट स्पीच दिया था कि सबसे पहले तो कि हम एक इंटरनेशनल लेवल पे गवर्नमेंट सेट करेंगे, एक इंटरनेशनल लेवल की बॉडी बनाएंगे जो कि रूल्स और रेगुलेशन को गवर्न करेगी। उन्होंने इंटरनेशनल लॉ की बात करी, उन्होंने फ्री ट्रेड की बात करी। ऑब्वियसली उस समय इतना ज़्यादा ये कंसेप्ट नहीं था, पर ट्रेड की उन्होंने बात करी, कॉपरेशन की बात करी। तो बोला कि अगर हम कॉपरेशन करेंगे, अगर हम वॉर के बजाय ट्रेड करेंगे तो हमारे यहाँ पे शांति, पीस बहुत ज़्यादा होगी। अब हुआ क्या कि इनका जो प्लान था वो फेल कर गया और इसका बहुत बड़ा आपको एक आउटकम देखने को मिलता है कि वर्ल्ड वॉर टू हो गया। वर्ल्ड वॉर टू में जो वर्ल्ड वॉर वन में जितनी मतलब हम कह सकते हैं कैजुअलिटी या जितने लोग मरे थे या जितनी बड़ी वो त्रासदी थी, डिजास्टर था, उससे बहुत बड़ा जो त्रासदी हुआ वो वर्ल्ड वॉर टू में हो गया। तो वर्ल्ड वॉर टू के बाद एक नए सेट ऑफ थिंकर सामने आए जिनको हम बोलते हैं the son of dark या रियलिस्ट, जो बात करते हैं कि नहीं देखो आप ये समझो कि हम इंसान, हमारा नेचर ही ख़राब है, तो जैसे थॉमस होब्स की हम बात करते हैं पॉलिटिकल थ्योरी में, तो उन्होंने भी लगभग ये बहुत पेसिमिस्टिक व्यू दिया ह्यूमन नेचर को लेके कि हम इंसान का हमारा नेचर ही ख़राब है, हम हमेशा अपने ग्रीड के लिए हम ब्रूटल होते हैं, क्रूएल होते हैं, ग्रीडी होते हैं। वैसे ही स्टेट भी हमेशा अपने ग्रीड, अपने नीड के लिए ही एक दूसरे से इंटरेक्ट करता है। तो वहाँ से एक स्कूल आता है रियलिस्ट, उसके सबसे इंपॉर्टेंट थिंकर मॉर्गेनथॉ हो गए। मॉर्गेनथॉ ने अलग-अलग प्रिंसिपल दिया और फिर ये डिबेट आगे बढ़ता गया, अलग-अलग फेजेज आए वर्ल्ड हिस्ट्री में। कोल्ड वॉर उसके बाद स्टार्ट हो गया। कोल्ड वॉर के समय में रियलिस्ट अंडरस्टैंडिंग और काम करने लगी, क्योंकि पूरे पूरे अब कॉपरेशन की तो बात ही नहीं है ना, एक नेटो के द्वारा हम कह सकते हैं कि लीड में एक पूरा का पूरा ग्रुप आ गया, एक जो है वो रसिया यूएसएसआर के द्वारा आ गया, और दोनों ने अपने अपने बेनिफिट के लिए बहुत सारे काम किए। फिर <clears throat> फर्दर रियलिस्ट में भी दो स्कूल आते हैं, <clears throat> स्ट्रक्चरल रियलिस्ट, उसमें एक ऑफेंसिव होता है, एक डिफेंसिव होता है, तो उसमें हम केनेथ वॉल्ज और मर्साइमर के बीच का डिबेट समझते हैं। <clears throat> फिर हमने लिबरल स्कूल में भी अलग-अलग, अलग-अलग टाइप से बात करी, जैसे लिबरल इंस्टीट्यूशनलिज्म क्या है, कॉम्प्लेक्स इंटरडिपेंडेंस क्या है। आज के क्लास में हमने इंग्लिश स्कूल की बात की, उसके बाद हमने रेजिम थ्योरी की बात की। तो इससे रिलेटेड जो थिंकर है, आपको अब पढ़ना क्या है इस टॉपिक के लिए, तो आपको सबसे पहले तो कि बैकग्राउंड समझना है पूरा कि हुआ कैसे ये सब चीज़। एक बार आपको बैकग्राउंड समझ में आ गया तो फिर आपको अलग-अलग थ्योरी को पर्टिकुलरली पढ़ना है। फिर उस थ्योरी के अंदर में जो कंसेप्ट है उससे रिलेटेड जो थिंकर है उनके नाम, उनके बुक्स के नाम और उनका ईयर ऑफ पब्लिकेशन। अगर आपने इतना कर लिया तब आपका आईआर से एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा और ये एक बड़ा मेजर पार्ट होता है। So this is it for our IR series. इसके बाद मैं कॉन्स्टिट्यूशन पे सीरीज लाऊंगा और सीयूईटी के सिलेबस के अकॉर्डिंग जो भी चीज़ें हैं उसको हम थोड़ा बहुत करके डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। बाकी <clears throat> हमारा अभी क्रैश कोर्स अब आने वाला है, तो, अ, क्रैश कोर्स के लिए आप इस वीडियो पे बने रहिए। अभी हमारा मेन कोर्स चल रहा है और मेन कोर्स में हमारे अभी, अ, हमने, अ, अच्छा खासा सिलेबस ख़त्म किया है, तो क्रैश कोर्स भी जल्द ही लॉन्च होने वाला है। So stay tuned and thanks for watching. Thank you.